अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि हमारी वित्त मंत्री ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया है, इकोनॉमिक सर्वे पेश किया है। और आपको बता दूं, बजट के एक दिन पहले आपका इकोनॉमिक सर्वे आता है, पेश होता है। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर सिविल सर्विस, UPSC या स्टेट PCS, या फिर आप देखते हैं कि तमाम वनडे एग्जाम भी होते रहते हैं, तो इन सब में डायरेक्ट ही क्वेश्चंस आपके पूछ लिए जाते हैं इससे। और वैसे भी आप भारत में रह रहे हैं तो भारत में क्या उपलब्धियां हासिल की जा रही हैं, क्या चल रहा है, इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सामान्य जानकारी, और इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। आर्थिक समीक्षा भी कहते हैं। और आपको बता दूं कि देखिए, बजट में और आर्थिक समीक्षा में अंतर क्या होता है। मैं आप लोगों को ही उदाहरण के तौर पर रख लेता हूं, क्योंकि आप सभी पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि आपके घर से आपको पैसा मिलता है। तो मान लीजिए दस हजार रुपये मिल रहा है, कितना? दस हजार रुपये मिल रहा है। और फिर आप देखेंगे कि आप उसका खर्च करेंगे, हो सकता है कि कोई कुछ खरीदे, कोई किताबें खरीदे, कोई बाइक खरीदे, या हो सकता है कि कोई मूवी देखने चला जाए, क्योंकि मूवियों का भी दौर बड़ा चल रहा है। फिर आप देखेंगे कि अगले साल या महीने में आप लोग लगा लीजिए, फिर से आपके पैसे खत्म होंगे और आगे फिर से आपको पैसा घर वालों की तरफ से मिलेगा, बजट आपको मिलेगा। तो आप लोगों को पिछला हिसाब तो बताना होगा ना कि आपने पिछले महीने जो पैसा मिला हुआ था या पिछले साल जो आपको बजट मिला हुआ था, जो पैसा मिला हुआ था, उसका आपने क्या किया, क्या उपलब्धियां हासिल हुई आपको। तो उसी को आप देखते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा आर्थिक समीक्षा जो जो साल खत्म हो रहा होता है उसके बारे में बात की जाती है और बजट आने वाले साल के लिए होता है। जैसे वर्तमान में आप देखेंगे ये आर्थिक समीक्षा 2022-23 के नाम से पेश होगी और बजट 2023-24 के नाम से पेश होगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और ये आप लोगों को दिखा ये दे रहा होगा, ये अंग्रेजी में भी है और हिंदी में भी है, तो दोनों पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और वैसे आप देखेंगे कि 414 पेज हैं। कितने? 414 पेज हैं। तो यहाँ आप लोगों का सबसे पहले तो यही सवाल उठेगा, क्या सर ये सभी पेज सभी पढ़ पाना बड़ा मुश्किल है? बिल्कुल सही बात है। तो आप लोगों को जो महत्वपूर्ण है इनमें से उन्हें हम लोग बता देते हैं और बाकी आप लोग अपने आपको सभी नहीं पढ़ना है, बिल्कुल नहीं पढ़ना है। जो इसमें बताया जाएगा वही लगभग आपका पूछेगा परीक्षाओं में। देखिए ये अध्याय है आपके, अध्याय एक में आप देखेंगे अर्थव्यवस्था की स्थिति 2022-23 पूर्ण सुधार देखेंगे। इसमें वैश्विक अर्थव्यवस्था विशिष्ट चुनौतियों का सामना कर रही है। भारतीय अर्थव्यवस्था में मैक्रो इकोनॉमिक और विकास संबंधी चुनौतियां, भारत का आर्थिक लचीलापन और विकास संचालक, भारत का समावेशी विकास आउटलुक 2023-24। अध्याय दो में आप देखेंगे तो भारत का मध्यावधि विकास परिदृश्य, आशापूर्ण दृष्टि और उम्मीद के साथ आप लोग देखेंगे। अध्याय तीन में आप लोग राजकोषीय विकास और राजस्व सुधार के बारे में पढ़ेंगे। अध्याय चार में आप लोग मौद्रिक प्रबंधन, वित्तीय मध्यस्थता, एक अच्छा वर्ष के बारे में पढ़ेंगे। पांच अध्याय में कीमतें और मुद्रास्फीति, नाजुक परिस्थितियों पर काम कामयाबी पढ़ेंगे। अध्याय छह में सामाजिक अवसंरचना और रोजगार व्यापक व्यवस्था देखेंगे। और अध्याय सात में जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण भविष्य का सामना करने की तैयारी देखेंगे। ये सब आप लोग टॉपिक के नाम है। अध्याय आठ में कृषि और खाद्य प्रबंधन, खाद्य सुरक्षा से पोषण सुरक्षा तक। अध्याय नौ में उद्योग स्थायी विकास देखेंगे। अध्याय दस में सेवाएं शक्ति का स्रोत। अध्याय ग्यारह में आप देखेंगे विदेशी क्षेत्र सतर्क और आशावान देखेंगे। अध्याय बारह में भौतिक और डिजिटल आधारभूत संरचना संभावित संभावित विकास को प्रोत्साहन देखेंगे। तो इस तरह से आप देखेंगे ये बारह अध्याय में बटा हुआ है। ठीक है, किसने? बारह अध्याय में बटा हुआ है। आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, वैसे मुझे लगता है कि इतना पढ़ना मुश्किल रहता है। ठीक है, 414 पेज हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि अगर हम लोग बात करें आर्थिक सर्वेक्षण की, तो आर्थिक सर्वेक्षण वर्ष 2022-23 में इस बात पर प्रकाश डाला गया है कि महामारी से भारत की अर्थव्यवस्था बाहर निकल चुकी है और आने वाले वित्तीय वर्ष 2023-24 में अर्थव्यवस्था के 6.6 से 6.8 के मध्य बढ़ने की उम्मीद है विकास दर। और आप सभी को मालूम है, मुझे लगता है कि इसमें बताने की जरूरत भी नहीं है कि कोरोना महामारी ने दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं को प्रभावित किया था और उसमें हमारी अर्थव्यवस्था भी माइनस छह दशमलव छह परसेंट पहुंच चुकी थी। 2020-21 की बात हो रही है और ये 2019-20 में 3.7% थी। फिर आप देखेंगे 2020-21 में ये घटकर माइनस छह दशमलव छह परसेंट की कमी हुई थी। और फिर आप देखेंगे अगले साल 2021-22 में 8.7%, 2022-23 में आप देखेंगे 7% और अब 2023-24 के लिए 6.0 से 6.8% बताई जा रही है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
ये छह दशमलव छह परसेंट से छह दशमलव आठ परसेंट की मत बढ़ने की उम्मीद है। और आर्थिक सर्वेक्षण की बात करें तो वित्त मंत्रालय द्वारा जारी एक वार्षिक दस्तावेज है। इसे प्रयास संसद में केंद्रीय बजट पेश किए जाने से एक दिन पहले प्रस्तुत किया जाता है और इसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में आर्थिक मामलों के विभाग के अर्थशास्त्र विभाग द्वारा तैयार किया जाता है। यह पिछले बारह महीनों में भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास की समीक्षा करता है और चालू वित्त वर्ष के लिए आर्थिक दृष्टिकोण भी प्रस्तुत करता है। यह भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति को भी दर्शाता है, जिसमें सकल घरेलू उत्पाद, मुद्रास्फीति, रोजगार और व्यापार पर डेटा शामिल होते हैं। यहाँ आप लोगों को देखिए, मैं हमेशा इसलिए कह रहा हूं आप लोगों से कि आप लोग NCERT किताबें जरूर पढ़ लीजिएगा। अब जीडीपी क्या होता है, जीडीपी क्या होता है और मुद्रास्फीति क्या होता है। तो जीडीपी की बात करें सकल घरेलू उत्पाद की, तो किसी देश की सीमाओं के भीतर एक विशिष्ट समय अवधि में आमतौर पर एक साल लिया जाता है। इसमें उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य होता है। यह एक राष्ट्र की समग्र आर्थिक गतिविधि का व्यापक माप भी है। और ये सब आप लोग इकोनॉमी की NCERT पढ़ेंगे ना तो बहुत बेहतर तरीके से याद रह पाएगा। और अगर हम लोग मुद्रास्फीति की बात करें तो आप देखते होंगे कि इसमें क्या रहता है कि मुद्रा की जो क्रय क्षमता रहती है, क्रय शक्ति रहती है ना, वो घट जाती है। और सामान्यतः लोग कह देते हैं महंगाई बढ़ गई है, यानी कि पहले आप जो काम कर ले रहे थे सौ रुपये में, उसके लिए अब आपको दो सौ रुपये खर्च करना पड़ रहा है। काम उतना ही है लेकिन उसकी कीमत बढ़ गई। या कोई आप देखिए, मान लीजिए आप कोई सामान एक किलो ले आ रहे थे, वो पहले सौ रुपये का मिल रहा था, अब दो सौ रुपये का मिलने लगा है। मतलब वेट में तो एक किलो ही है ना, बस उसकी कीमत बढ़ गई, यानी कि आपके पैसे की क्रय शक्ति घट गई है। भारत में पहला आर्थिक सर्वेक्षण दो हजार सर्वेक्षण उन्नीस सौ पचास इक्यावन में प्रस्तुत किया गया था। ये डेट भी आप लोगों को याद रखना है। उन्नीस सौ चौंसठ तक इसे केंद्रीय बजट के साथ पेश किया जाता था, इसके बाद इसे बजट से अलग कर दिया गया। अब आप देखिए, एक साथ पेश होता होगा तो आपको मालूम नहीं चलता होगा कि कब क्या हो रहा है। तो एक दिन आपका पहले क्या आ जाएगा, आर्थिक सर्वेक्षण यानी कि Economic Survey आ जाएगा, दूसरे दिन आपको बजट मिल जाएगा। और 2022-23 में भारतीय अर्थव्यवस्था की स्थिति अगर हम लोग देखें इकोनॉमी की, तो भारत दुनिया का दूसरे सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान चला चलने वाला देश है, जिसमें दो बिलियन से अधिक वैक्सीन की खुराक उपयोग किया गया है। कोरोना महामारी के लिए आपने देखा है बहुत सारे लोगों की जान चली गई, लोग आपने देखा है कि ऑक्सीजन के लिए तरसते रहे। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की वित्तीय स्थिति में सुधार ने उन्हें ऋण आपूर्ति बढ़ाने में सक्षम बनाया और जिससे सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम हेतु ऋण में तेजी से वृद्धि हुई है। आप देख रहे हैं लोग छोटे-छोटे उद्योग धंधे भी चलने लगे हैं। वर्तमान चुनौतियों की बात करें अगर हम लोग, तो हमारी अर्थव्यवस्था के सामने क्या चुनौतियां हैं, तो भारतीय अर्थव्यवस्था अभी भी लगातार चुनौती, चुनौतियों का सामना कर रही है, जिसमें रुपये में गिरावट, यूएस फेड की ब्याज दरों में और बढ़ोतरी की संभावना शामिल है। चालू खाता घाटा भी बढ़ना जारी रह सकता है क्योंकि वैश्विक पण्य कीमतें ऊंची बनी हुई है। और देखिए आप लोग देख भी रहे होंगे, ये तो आपको भी मालूम होगा, क्या मालूम होगा कि आपके पैसे की जो पैसा डॉलर के मुकाबले गिर रही है, अस्सी प्लस पहुंच चुका है, बयासी के करीब आपने देखा होगा। चालू खाता घाटे की अगर हम लोग बात करें ना, तो यदि किसी राष्ट्र का आयात उसके निर्यात से अधिक होता है तो वह देश का व्यापार घाटा कहलाता है। और सामान्यतः चालू खाता अधिशेष में विदेश में विदेशों में सकारात्मक निवल बिक्री का योगदान होता है और नकारात्मक शुद्ध बिक्री से आमतौर पर चालू खाता घाटा होता है एक तरह से, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। चालू खाता घाटा तब होता है जब किसी देश द्वारा आयात की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य कुल मूल्य उसके द्वारा निर्यात की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य से अधिक हो। यानी कि सीधा सा क्या मतलब है कि आप चाइना को देख लीजिए, हम लोग खरीदते हैं सौ रुपये का और उसे बेच कितने का रहे हैं, दस रुपये का, सात रुपये का, तो आपको घाटा हो ही रहा है। आप अपने पड़ोसी से कोई सामान खरीद रहे हैं तो उसे खरीद सौ रुपये का रहे हैं और उसे बेच कितने का पा रहे हैं, सात या दस रुपये का, तो नब्बे रुपये का आपको नुकसान ही हो रहा है, घाटा ही हो रहा है। आउटलुक 2023-24, वित्त वर्ष 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि का नेतृत्व निजी संस्थाओं, पूंजी निर्माण उद्योगों द्वारा हो रहा है, जिससे रोजगार का सृजन हो रहा है। और आपातकालीन क्रेडिट लिंक्ड गारंटी योजना द्वारा एमएसएमई से ऋण की प्राप्ति सरलता से हो रही है, जिससे उनकी ऋण संबंधी समस्याओं में कमी आ रही है। अब आप देखिए, अगर ऋण आसानी से उपलब्ध होने लगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग आप वैसे भी कहेंगे कि हम भैया आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ेंगे, हम नौकरी नहीं, नौकरी की रेस में नहीं रहेंगे, हम अपना धंधा खोलेंगे, हम अपना बिजनेस करेंगे। 2023-24, 2023 में वैश्विक विकास में गिरावट का अनुमान है, किंतु वित्त वर्ष 2024 में भारत में सशक्त क्रेडिट वितरण और पूंजी पूंजी निवेश चक्र के साथ तेजी तेज वृद्धि होने की संभावना है, ये भी याद रखिए। और सार्वजनिक डिजिटल प्लेटफॉर्मों के विस्तार और पीएम गति शक्ति, राष्ट्रीय रसद नीति तथा उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजनाओं जैसे उत्पादों से आर्थिक विकास का समर्थन होगा और विनिर्माण क्षेत्र में उत्पादन को बढ़ावा भी मिलेगा इससे। और इसमें आप देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था पर एक नज़र तो आप लोग आज़ादी का अमृत महोत्सव देख लीजिए। ये देखिए तीन डेटें और आपको बता देता है, इसमें इकोनॉमी से कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप लोगों को आपको मालूम होना चाहिए। देखिए एक तो 15 अगस्त 1947 की बात होती है और एक है आपका 26 नवंबर, एक है 26 जनवरी। क्या है? 26 जनवरी। और 15 अगस्त 1947 को आप सभी जानते हैं कि भारत को आज़ादी मिली थी, इसलिए आप स्वतंत्रता मिली थी, इसलिए 15 अगस्त को आप लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। 26 नवंबर 1950 को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान आ, आ चुका था, अंगीकृत अधिनियमित हो चुका था, इसलिए 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस मनाते हैं। 26 जनवरी को, 26 जनवरी 1950 को आपका पूरी तरह से संविधान भी लागू हो चुका था और आपने देखा होगा कि बहुत सारी संस्थाओं का जन्म हो चुका था, गणतंत्र के रूप में स्थापित हो चुके थे। तो 26 जनवरी को आप लोग गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं, ठीक है। एक आप देख रहे हैं कि अभी जी ट्वेंटी का लोगो भी आप लोग देख रहे हैं, क्योंकि जी ट्वेंटी की हम लोग अध्यक्षता कर रहे हैं। देखिए जी ट्वेंटी का आप लोगों को दिखाई दे रहा है ना लोगो, तो जी ट्वेंटी की अगर हम लोग बात करें तो 26 सितंबर 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। इसमें ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। और आप देखेंगे कि इसकी उद्देश्य क्या है, इसका वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना है। और 20 सदस्य में आप देखेंगे अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, टर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इस तरह के संगठनों के बारे में भी याद रखा करिएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो आपको मालूम रहेगा कि आपकी परीक्षाओं में इस तरह के संगठनों से क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। सिविल सर्विस UPSC में आते हैं, ठीक है। और राजकोषीय घाटा जीडीपी का प्रतिशत में आप देखेंगे, लेकिन सबसे पहले आप लोगों को राजकोषीय घाटा भी आपको बता देते हैं। राजकोषीय घाटा क्या होता है? तो सरकार की कुल आय और व्यय के में अंतर को राजकोषीय घाटा कहते हैं। एक शब्द में आप लोग समझिएगा, फिर से यही आपका उदाहरण देता हूं तब आप लोगों को समझ में आएगा। घर से आपको मिला है दस हजार रुपए और खर्च कर दिए आप लोगों ने बारह हजार रुपए, तो आप लोगों को क्या दो हजार रुपए का घाटा है। अब इस घाटे की पूर्ति के लिए आप लोग क्या करोगे, किसी से उधार लिए होंगे आप, आप लोगों ने, दोस्त आप लोग देखते हैं ले लेते हैं आप लोग दोस्त से, तो इसी को आप लोग दो हजार को राजकोषीय घाटा कहेंगे कि भाई इस साल हमारा घाटा देखने को मिल रहा है, ठीक है। और ये 2019-20 में आप देखेंगे 4.7% रहा था, 2020-21 में 9.2% और आप देखेंगे 2021-22 में संशोधित अनुमान है तो आप देखेंगे 6.7% और ये आप देखेंगे दो हज़ार तेईस चौ-, दो हज़ार बाईस तेईस में ये आप देखेंगे कि बजट अनुमान 6.4% की बात हो रही है, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। फिर आप देखेंगे कि यहाँ मुद्रास्फीति औसत प्रतिशत में है ये, और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित है, ये थोक मूल्य सूचकांक पर आप देखेंगे आधारित है ये, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं 2019-20 में ये 1.7 और आप देखेंगे कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित देखें तो 4.8, 2021 बाईस बीस इक्कीस में 1.3 थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित देखेंगे तो 6.2। इस तरह से आप देखेंगे 2021-22 में ये पाँच दशमलव आपकी क्या रहेगी, ये तेरह दशमलव पहुंच चुकी है, तेरह दशमलव जीरो परसेंट ये थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित। और वहीं अगर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित देखें तो पांच दशमलव पांच। और इसी तरह से आप देखेंगे दो हज़ार बाईस तेईस के लिए तो आप देखेंगे इसमें ग्यारह दशमलव पांच परसेंट पहुंच चुकी है थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित, और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित छह दशमलव आठ परसेंट आपको देखने को मिलेगा। तो ये छोटे छोटे आंकड़े रहते हैं, लेकिन इन्हें आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, ठीक है। विदेशी मुद्रा भंडार की बात करें, ये बिलियन डॉलर में आप देखेंगे मार्च के अंत तक, तो ये आप देखेंगे कि विदेशी मुद्रा भंडार किस तरह से आप लोग देखेंगे। 2019-20 में 478 था ये बिलियन डॉलर में, ये 2020-21 में 577 पहुंच गया, 2021-22 में 607 और 2022-23 में ये आप देखें दिसंबर के अंत तक 2022 में ये पांच सौ तिरसठ बिलियन डॉलर हमारा विदेशी मुद्रा भंडार देखने को मिलेगी। ये आप देखते हैं कि विदेशी मुद्रा की बात हो रही है, यहाँ के बहुत सारे लोग बाहर रहते हैं, वो आप देखते हैं कि यहाँ भेजते हैं उसी की बात। जीडीपी वृद्धि दर की बात करें स्थिर मूल्यों पर आधारित प्रतिशत में, तो ये आप देखेंगे कि 2019-20 में तीन दशमलव सात परसेंट, फिर दो हज़ार बीस से इक्कीस में माइनस छह दशमलव छह परसेंट रही थी, दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये आप देखिए अंतरिम अनुमान है आठ दशमलव सात परसेंट, फिर आप देखेंगे कि दो हज़ार बाईस तेईस में पहला अग्रिम अनुमान तो इसमें सात दशमलव जीरो परसेंट और दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए अनुमानित ये आप देखेंगे छह दशमलव जीरो परसेंट से छह दशमलव आठ परसेंट रहने की उम्मीद है। क्या उम्मीद लगा सकते हैं। और किसी और संबंधित गतिविधियां मूल कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि की बात हो रही है। ये आप देखेंगे कि क्या 2019-20 में आप देखेंगे पाँच दशमलव पाँच परसेंट, दो हज़ार बीस इक्कीस में ये आप देखेंगे संशोधित अनुमान है तीन दशमलव तीन परसेंट, दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये अंतिम अंतिम अनुमान है ये तीन दशमलव जीरो परसेंट, दो हज़ार बाईस तेईस में पहला अग्रिम अनुमान तीन दशमलव पाँच परसेंट। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। और इसमें आप लोग देखेंगे औद्योगिक वृद्धि दर मूल्य मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि में, तो आप देखेंगे कि ये 2018-19 में माइनस एक दशमलव चार और ये आप देखेंगे कि 2020-21 में संशोधित अनुमान है माइनस तीन दशमलव तीन परसेंट। ये आप देखेंगे कि 2021-22 में अंतिम अन, अंतिम अनुमान अनुमान ये दस दशमलव तीन परसेंट और 2022-23 में आप देखेंगे पहला अग्रिम अनुमान ये आप देखेंगे बाईस दशमलव क्या बाईस तेईस में चार दशमलव एक परसेंट। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, जरूर आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग भारत का मध्यम अवधि विकास परिदृश्य देख लेते हैं। वर्तमान दशक वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से सन 2000 के समान है, जहां परिवर्तनकारी सुधारों की वजह से अस्थायी झटकों के कारण विकास प्रतिफल प्राप्त करने में क्या प्राप्त करने में देरी हुई थी, लेकिन संरचनात्मक सुधारों का प्रतिफल बाद में विकास लाभांश के रूप में प्राप्त हुआ था। 2014 से 2022 की अवधि, 2014 से 2022 भारत के आर्थिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण अवधि है, जिनमें विभिन्न सुधारों का उद्देश्य जीवन को सरल और व्यवसाय को आसान बनाना है। ये सुधार सार्वजनिक उत्पाद बनाने, विश्वसनीय शासन, निजी क्षेत्र के साथ साथ सहभागीदारी और कृषि उत्पादकता बढ़ाने पर आधारित थे। हालांकि बैलेंस शीट संबंधी तनाव और वैश्विक अस्थिरता के कारण इस अवधि के दौरान प्रमुख माइक्रो इकोनॉमिक घटक नकारात्मक रूप से प्रभावित हुआ है। और परिदृश्य 2023 से 30 की अगर हम लोग बात करें तो महामारी से पहले के वर्षों की तुलना में विकास का परिदृश्य बेहतर है और भारतीय अर्थव्यवस्था के मध्यम अवधि में अपनी क्षमता से बढ़ने बढ़ने हेतु तैयार भी है। अब आप देखिए समस्याएं खत्म होती जा रही हैं। ये आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे से सन 2000 में ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे और ये 2014 से 2022 के बीच की बात है। परमाणु उपकरण परीक्षण उन्नीस सौ अंठानवे में प्रतिबंधों का पालन, बैंकिंग और कॉरपोरेट क्षेत्र तुलन पत्रों को कम तरजीह देना करना, उनका ठीक करना और लगातार दो सूखे और प्रौद्योगिकी वर्ष, अमेरिकी मंदी, नौ ग्यारह का हमला, तो ये उस समय अर्थव्यवस्था को झटके लगे थे इस कारण से। और 2014 से 22 के बीच बैंकिंग और गैर बैंकिंग और गैर वित्तीय कॉरपोरेट क्षेत्र की बैलेंस शीट स्ट्रेस की अवधि, महामारी के अभूतपूर्व आघात के बाद मुद्रास्फीति, वैश्विक वस्तु मूल आघात के कारण के बाद वित्तीय स्थिति खराब हो गई है। तो ये तो आप लोग भी जानते हैं। अर्थव्यवस्था पर संरचनात्मक सुधार की बात करें तो ब्याज दर विनियमन, निजीकरण, बैंकों के लिए संपत्ति वसूली, इंफ्रास्ट्रक्चर और एफ आर बी एम अधिनियम, ये दो हजार उन्नीस सौ अंठानवे से 2002 के बीच की बात है। और वहीं अगर आप लोग 2014 से 22 के बीच देखें तो अनूठी पहचान, वित्तीय समावेशन, जीएसटी औपचारिकता की ओर ले जा रहा है, दिवालियापन और दिवालियापन सहायता, निजीकरण, कर दरों का युक्तिकरण और कर प्रशासन सुधार, अपराधों का विमुद्रीकरण, टीके रोल आउट, वेब प्रबंधन सुधार, आत्मनिर्भर पब्लिक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। और राजस्व से संबंधित प्रमुख राजकोषीय विकास, तो इसमें आप देखिए प्रत्यक्ष करों और वस्तु एवं सेवा कर, जीएसटी 2017 में आया था ना, उसी की बात हो रही। राजस्व में वृद्धि जैसे विभिन्न कारकों के कारण वित्तीय वर्ष 2023 में लचीलापन देखा गया है। राजस्व वृद्धि और प्रदर्शन, तो अप्रैल से नवंबर 2022 तक सकल कर राजस्व में 15.5% की साल दर साल वृद्धि हुई है, जो मुख्य रूप से प्रत्यक्ष करों और जीएसटी दोनों की मजबूती वृद्धि से प्रेरित था। और जीएसटी ने खुद को केंद्र और राज्य सरकारों के लिए राजस्व के एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में स्थापित किया है। और जैसा कि अप्रैल से दिसंबर 2022 तक 24.8% की सालाना वृद्धि से प्रदर्शित होता है। पिछले कुछ वर्षों में केंद्र का पूंजीगत व्यय जीडीपी दो हज़ार वित्त वर्ष 2009 से वित्त वर्ष 2020 के 1.7% से बढ़कर वित्त वर्ष 2022 के अंतिम वास्तविक में 2.5% हो गया है। और पूंजीगत व्यय पर खर्च को प्राथमिकता देने हेतु केंद्र में ने ब्याज मुक्त ऋण और उधार सीमा में वृद्धि के माध्यम से राज्य सरकारों को प्रोत्साहन किया है और विशेष रूप से सड़क और राजमार्ग, Railway, आवास, शहरी मामलों जैसे बुनियादी ढांचे और गहन क्षेत्रों में बढ़े हुए पूंजीगत व्यय का मध्यम अवधि के विकास पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अब आप देखिए कि यहाँ आप लोगों के दिमाग में दो सवाल आ रहे होंगे कि ये पूंजीगत व्यय क्या होता है, पूंजीगत खर्च क्या होता है और राजस्व व्यय क्या होता है। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए इससे क्या रहता है, पूंजीगत खर्च में आप लोग देखेंगे जैसे भवन का निर्माण कर रहे हैं, अस्पताल बनवा रहे हैं, स्कूल बनवा रहे हैं, यानी कि कोई पूंजी की हम लोग स्थापना कर रहे हैं। और राजस्व व्यय में आप देखते हैं कि जैसे हम लोग वेतन दे रहे हैं, सब्सिडी दे रहे हैं, मजदूरी दे रहे हैं किसी को, यानी कि उससे इनडायरेक्ट डायरेक्ट कुछ नहीं मिल रहा है। हाँ, ये अलग बात है कि इनडायरेक्ट उन्होंने मेहनत की है तो उसी की लेकर बात हो रही है। चलिए ये भी याद रखिएगा। सतत ऋण से जीडीपी का अनुपात की ओर पूंजीगत व्यय आधारित वृद्धि पर ध्यान केंद्रित करने की सरकार की रणनीति से वृद्धि ब्याज दर अंतर सकारात्मक रहेगा और जिसके परिणाम स्वरूप मध्यम अवधि में एक स्थायी ऋण जीडीपी अनुपात प्राप्त होगा। और मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता की स्थिति, तो भारतीय रिजर्व Bank और आरबीआई की बात हो रही है और आरबीआई आप सभी जानते हैं रिजर्व Bank ऑफ इंडिया की बात हो रही है, हमारी बैंकों का Bank भी कहते हैं, केंद्रीय Bank है। 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसने अप्रैल 2022 में अपना सख्त मौद्रिक चक्र शुरू किया, तब से उन्होंने रेपो दर में दो दो सौ पच्चीस आधार अंकों की वृद्धि की है। अब यहां फिर से मैं बोल रहा हूं कि अगर आप लोग NCERT किताब में पढ़ लें, अच्छे से इकोनॉमी को पढ़ लें, तो अगर रेपो रेट की बात होती है तो मुझे उसके बारे में बात करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सब डायरेक्ट मैं बोल दूंगा कि रेपो दर में आप देखें 225 आधार अंकों की वृद्धि की गई है। अब आप लोग यहां कहोगे क्या होता है रेपो दर, तो आसान शब्दों में अगर कहें तो रेपो रेट का मतलब होता है रिजर्व Bank द्वारा अन्य बैंकों को दिए जाने वाले कर्ज की बात होती है, ठीक है। और इससे अधिशेष तरलता में कमी आई है और वित्तीय संस्थाओं की बैलेंस शीट में सुधार हुआ है और जिससे उनके लिए पैसा उधार देना आसान हो गया है। यह अनुमान लगाया गया है कि निजी पूंजीगत व्यय में वृद्धि क्रेडिट वृद्धि में विस्तार का समर्थन जारी रखेगी और जिससे एक सकारात्मक निवेश चक्र शुरू होगा। प्रदर्शन और वृद्धि, तो एससीबी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों का सकल गैर निष्पादित संपत्ति अनुपात 5.0 के रूप में जीरो के रूप में सात वर्ष के निचले स्तर पर आ गया है और पूंजी से जोखिम भारत संपत्ति अनुपात 16.0 पर बना हुआ है। और वित्त वर्ष 2022 में इंसॉल्वेंसी एंड Bank करप्सी के माध्यम से रिकवरी दरों दर अन्य माध्यमों की तुलना में सबसे अधिक है, जो एससीबी के प्रति सकारात्मक रुझान दर्शाता है। क्योंकि आप देखते हैं कि कई लोग पैसा लेकर भाग जाते हैं बैंकों का, तो उन्हीं की बात हो रही है।
यानी कि डूब गया। 2022-23 में कीमतों मुद्रास्फीति की नियंत्रण की नियंत्रित की बात करें तो 2022 में भारत में भारत ने उपभोक्ता मूल्य मुद्रास्फीति के तीन चरणों का सामना किया है। पहले चरण के दौरान जनवरी से अप्रैल तक रूस यूक्रेन के बीच युद्ध और देश के कुछ हिस्सों में हीट वेव के कारण फसल उत्पादकता में कमी की वजह से मुद्रास्फीति 7.8% पर पहुंच गई है। और जो यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध चल रहा है, ये आप देख रहे हैं, इस युद्ध का प्रभाव पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है, तो उसी की बात हो रही है। हालांकि सरकार और भारतीय रिजर्व Bank की त्वरित कार्रवाई ने दिसंबर तक 5.7% की गिरावट के साथ मुद्रास्फीति को नियंत्रण में लाने की में मदद की, दी, की है। बाधाएं थोक मूल्य सूचकांक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के बीच अंतर और अधिक बढ़ गया है और साथ ही कोर मुद्रास्फीति में कोई परिवर्तन नहीं दिखा है। विनियामक उपाय, तो सरकार ने कीमतों में वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए एक बहुआयामी दृष्टिकोण अपनाया है और जिसमें शामिल है पेट्रोल डीजल के निर्यात शुल्क को कम करना, प्रमुख आदानों पर आयात शुल्क को शून्य कर लगाना, गेहूं उत्पादों पर निर्यात प्रतिबंध व चावल पर निर्यात शुल्क लगाना, कच्चे और परिष्कृत पाम तेल पर मूल्य शुल्क को कम करना, कम आवास ऋण ब्याज दरों के साथ साथ आवास क्षेत्र में सरकार के समय पर नीतिगत हस्तक्षेप ने किफायती आवास खंड की मांग में वृद्धि की और वित्त वर्ष 2023 में अधिक खरीदारों को आकर्षित किया है। और आरबीआई का पूर्वानुमान देखें तो आरबीआई ने निकट भविष्य में अनाज, मसालों और दूध के लिए उच्च घरेलू कीमतों का अनुमान लगाया है और मुख्य रूप से आपूर्ति की कमी, बढ़ती फीड लागत के कारण बदलती जलवायु भी विश्व भर में उच्च खाद्य कीमतों के जोखिम को बढ़ा रही है। और जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है ना, इसका प्रभाव पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है, ठीक है। फिर आप देखेंगे 2022-23 के दौरान भारत में सामाजिक बुनियादी ढांचे और रोजगार की स्थिति देखें तो सरकार ने सामाजिक क्षेत्र पर खर्च बढ़ाया है। मानव पूंजी निर्माण हेतु शिक्षा और स्वास्थ्य जैसे जुड़वा स्तंभों को मजबूत किया जा रहा है। और अगर आप सोचिए कि शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर पैसा खर्च होता है तो वो आगे काम में अभी आता है। अब आप देखिए बच्चों को शिक्षा मिलती है तो ये गलत थोड़ी है, बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तो बेरोजगार भी नहीं रहेंगे, उनके पास क्षमता होगी कि अच्छी से अच्छी नौकरी करें और खुद के विकास में, परिवार के विकास में और देश के विकास में अपना योगदान रहें। और जब पढ़ते लिखते नहीं है ना, स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं मिलती है ना, तो एक समय के बाद यही लोग आप देखेंगे देश के ऊपर बोझ बनने लगते हैं। कुल मिलाकर सरकार का सामाजिक क्षेत्र पर खर्च वित्त वर्ष सोलह में 2016 में 9.1 लाख करोड़ रुपए से बढ़कर वित्त वर्ष 2023 में 21.3 लाख करोड़ रुपए हो गया है। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और सामाजिक अवसंरचना की बात करें तो शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 से देश में के वृद्धि और विकास की संभावनाओं के समृद्ध होने की उम्मीद है। अब लागू होने दीजिए, इसके रिजल्ट देखेंगे, उसके बाद हम लोग इसका आकलन कर पाएंगे। सरकार के प्रयासों से स्कूलों में नामांकन नामांकन अनुपात और लैंगिक समानता में सुधार हुआ है। अब आप देखिए कि आज़ादी के समय आप जाइए कितनी साक्षरता थी, महिलाओं के साथ कितना भेदभाव होता था, लेकिन आज आप देखिए कि लड़कियां और लड़कों में कोई असमानता नहीं देखी जाती है। और जो लोग देख रहे हैं वो बेवकूफ़ हैं, क्योंकि आप देखें कि लड़कियां लड़कों से बेहतर कर्तव्य दिखा पा रही हैं जहां भी उन्हें मौका मिल रहा है। स्वास्थ्य देखभाल की बात करें तो वित्त वर्ष 2023 में स्वास्थ्य क्षेत्र पर सरकार का बजट खर्च जीडीपी का 2.1% था, जो वित्त वर्ष 2021 में 1.6% था। ये आप देखिए, ये भी बड़ा है। चार फरवरी चार जनवरी 2023 तक आयुष्मान भारत योजना से लगभग 22 करोड़ लोग लाभान्वित हुए हैं और देश भर में एक दशमलव चौवन लाख से अधिक स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र स्थापित किए गए हैं। और देखिए आयुष्मान, अगर हम लोग आयुष्मान भारत योजना की अगर हम लोग बात करें ना, तो आप लोगों को मालूम होगा कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में लोगों को एक तरह से मदद के लिए ये योजना लाई गई थी, गरीबों के लिए, ठीक है, उसी की बात हो रही आयुष्मान भारत योजना। ये आप लोगों को मालूम होगा कि 23 सितंबर 2018 में आई थी। गरीबी उन्मूलन की बात करें तो वर्ष 2030 तक गरीबी को कम करने के सतत विकास लक्ष्य की प्राप्ति करने में प्रगति इस तथ्य को प्रदर्शित हो, होती है कि संयुक्त राष्ट्र बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार 2005-6 में और 2019-20 के बीच 41 करोड़ से अधिक लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। क्या हुए? बाहर हुए हैं। अब यूएन की बात हो रही है तो यूएन के बारे में बता देता हूं, संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है। और यूएन की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। आधार और कोविन, आधार को कोविन प्लेटफॉर्म को विकसित करने और 2 बिलियन से अधिक वैक्सीन खुराक देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कोरोना वायर कोरोना वैक्सीन की बात हो रही है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम, आकांक्षी जिला कार्यक्रम को खासकर दूर दराज के इलाकों में सुशासन के एक मॉडल के रूप में देखा जाता है। रोजगार की अगर स्थिति की बात करें तो श्रम बल की भागीदारी में श्रम बाजार कोविड 19 के प्रभाव से उबर चुके हैं। साथ ही बेरोजगारी दर 2018-19 में 5.8 से गिरकर 2020-21 में 4.2% हो गई है। ग्रामीण महिला श्रम बल भागीदारी दर वर्ष 2018-19 में 19.7% से बढ़कर 2020-21 में 27.7% हो गई है, जो एक सकारात्मक विकास है और सरकार इसको अपनी उपलब्धियां बताएगा। ई श्रम पोर्टल, संगठित श्रमिकों का एक राष्ट्रीय डेटा बेस बनाने के लिए ई श्रम पोर्टल बनाया गया, जो और 31 दिसंबर 2022 तक 28.5 करोड़ से अधिक श्रमिकों को पंजीकृत किया गया इसके तरफ। जैम ट्रिनिटी और प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, जैम ट्रिनिटी प्रत्यक्ष लाभ अंतरण के साथ संयुक्त रूप से हाशिए पर पड़े लोगों को औपचारिक वित्तीय प्रणाली में शामिल कर उन्हें सशक्त बनाया गया है। चलिए ये भी याद रखिए, सामाजिक अवसंरचना और रोजगार व्यापक जीवन की बेहतर गुणवत्ता के लिए सरकारी व्यय में वृद्धि। वित्त वर्ष 2023 से 2027 तक 14,500 से अधिक पीएम स्कूल पीएम श्री स्कूलों का निर्माण किया जाएगा। आईआईटी, आईआईएम, आईआईआईटी की संख्या में वृद्धि होगी। शहरी रोजगार महामारी पूर्व स्तर के नजदीक पहुंचा। ये सब आप लोगों को देखना होगा, समझना होगा। ईपीएफओ आधारित नेट पेरोल में वृद्धि वित्त वर्ष 2023 नवंबर तक नवंबर में 105.4 लाख।
जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण में भारत का आर्थिक प्रदर्शन देखें तो आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 ने जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण पर एक अध्याय प्रस्तुत किया है, जिसमें भारत के राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान को सूचीबद्ध किया गया, जिसमें नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों में परिवर्तन वर्ष 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने की प्रतिबद्धता और ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए उठाए गए कदम शामिल हैं। ये आप सभी जानते हैं कि कोयला हो, कच्चा तेल हो, एक समय के बाद खत्म हो जाएगा और ये पर्यावरण के लिए भी नुकसान पहुंचाता है। तो नवीकरणीय ऊर्जा की ओर ध्यान दिया जा रहा है। और आप देखते होंगे कि क्या रहता है कि जैसे सूर्य भगवान है हमारे, उनसे ऊर्जा बनाने की बात हो रही है, पवन से ऊर्जा, वायु से ऊर्जा बनाने की बात हो रही है, जल से ऊर्जा बनाने की बात हो रही है। इन्हीं को आप लोग नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत में शामिल करते हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 2070 तक आप देखिए इंडिया और 2060 तक चाइना, ये आप सब अपने अपने लक्ष्य हासिल करने की बात हो रही है। प्रत्यक्ष प्रदर्शन और लक्ष्य की बात करें तो भारत अब वर्ष 2030 तक 2005 के स्तर से अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 45 प्रतिशत तक कम करने के लिए प्रतिबद्ध है। 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से लगभग 50 परसेंट संचयी विद्युत शक्ति स्थापित क्षमता प्राप्त करने का और लक्ष्य निर्धारित किया है भारत ने। भारत ने 2030 से पहले गैर जीवाश्म ईंधन से 40 परसेंट स्थापित विद्युत क्षमता का लक्ष्य प्राप्त कर लिया है और 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन से प्राप्त स्थापित क्षमता 500 गीगावाट से अधिक होने की संभावना है। और इससे वर्ष 2023 29 30 तक 2014-15 की तुलना में औसत उत्सर्जन दर में लगभग आप देखें 29 परसेंट की गिरावट आएगी। और संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 के अवसर पर ग्लासगो जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए लोगों को व्यक्तिगत रूप से शामिल करने के लिए एल I F F पर्यावरण हेतु जीवन शैली अभियान का शुभारंभ किया गया है। नवंबर 2022 में भारत का पहला सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क जारी किया गया। आरबीआई ने 4000 करोड़ रुपए के सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड फ्रेमवर्क को दो किस्तों की नीलामी की है। सर्वेक्षण में राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के माध्यम से हरित हाइड्रोजन पर निर्भर होकर दो तक ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर होने की भारत की परियोजनाओं पर भी प्रकाश डाला गया है। और आपको बता दूं, हाइड्रोजन जो है ना, ये पर्यावरण को भी नुकसान कम पहुंचाता है और भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। सर्वेक्षण से पता चलता है कि भारत पिछले सात वर्षों में अठहत्तर दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के निवेश के साथ नवीकरणीय ऊर्जा के लिए एक पसंदीदा स्थान बना हुआ है। अक्टूबर 2022 तक राष्ट्रीय सौर मिशन के तहत एक प्रमुख मैड्रिड मैट्रिक स्थापित सौर ऊर्जा क्षमता इकसठ दशमलव छह जी डब्ल्यू थी। और कृषि और खाद्य प्रबंधन में भारत का आर्थिक प्रदर्शन देखें अगर हम लोग, तो भारत के कृषि क्षेत्र में पिछले छह वर्षों में चार दशमलव छह परसेंट की औसत वार्षिक वृद्धि दर देखी गई है। इसमें कृषि को देश की समग्र प्रगति, विकास, खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण योगदान देने में सक्षम बनाया। कोरोना महामारी में सब कुछ पिट गया था, लेकिन हमारे देश की अगर किसी ने इज्जत बचाई हुई थी तो वो हमारे किसान ही थे। हाल के वर्षों में भारत कृषि उत्पादों के सकल निर्यातक के रूप में उभरा है और वर्ष 2021-22 में निर्यात 50.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा है। सरकार द्वारा किए गए निम्नलिखित उपायों के कारण कृषि क्षेत्र में तेजी दिखी है। फसल, पशुपालन उत्पादकता में वृद्धि, सभी अनिवार्य फसलों की एमएसपी अखिल भारतीय भारित औसत उत्पादन का लागत का 1.5 गुना तय पर तय किया गया है। और आप सभी जानते हैं एमएसपी के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए कानून बनाने की मांग भी होती रहती है। फसल विविधीकरण को बढ़ावा देना, मशीनीकरण और बागवानी जैविक खेती को बढ़ावा देना। वर्ष 2020-21 में कृषि में निजी निवेश बढ़कर 9.3% हो गया है। कृषि क्षेत्र के लिए संस्थागत ऋण वर्ष 2021-22 में बढ़कर 18.6 लाख करोड़ रुपए हो गया है। और भारत में खाद्य उत्पादन में निरंतरता वृद्धि देखी गई। यह वर्ष 2021-22 में तीन दस, तीन सौ पंद्रह दशमलव सात मिलियन टन रहा है। 2022-23 में केवल खरीफ के अग, पहले अग्रिम अनुमान के अनुसार देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन एक सौ उनचास दशमलव नौ मिलियन टन अनुमानित है, जो पिछले पांच वर्षों 2016-17 से 2020-21 के औसत खरीफ खाद्यान्न उत्पादन से अधिक है। और साथ ही भारत सरकार 1 जनवरी 2023 से एक वर्ष के लिए एनएफएसए 2013 के तहत लाभार्थियों को मुफ्त खाद्यान्न प्रदान करने का निर्णय भी लिया है। राष्ट्रीय कृषि बाजार इनेम योजना से किसानों को उनकी उपज एक दशमलव चौहत्तर करोड़ किसा, किसानों और दो दशमलव उनतीस लाख व्यापारियों को कवर करते हुए के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करने हेतु एक ऑनलाइन प्रतिस्पर्धी पारदर्शी बोली प्रणाली स्थापित की गई है। परंपरागत कृषि विकास योजना के तहत किसान उत्पादक संगठनों के माध्यम से जैविक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है। और संयुक्त राष्ट्र महासभा 2021 में उन्होंने अपने 75वें सत्र में 2023 को अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष घोषित किए जाने के बाद भारत पोषक अनाज को बढ़ावा देने में अग्रणी है। ये भी उपलब्धि ही कही है भारत की। औद्योगिक क्षेत्र में भारत का प्रदर्शन, तो आर्थिक सर्वेक्षण में अगर आप लोग देखें तो 2022-23 में औद्योगिक क्षेत्र वित्त वर्ष 2022-23 की पहली छमाही के लिए द्वारा सकल मूल्यवर्धन जीबीए में 3.7% की वृद्धि देखी गई है, जो पिछले दशक की पहली छमाही में हासिल 2.8% की औसत वृद्धि से अधिक है। और प्रदर्शन की बात करें तो निजी अंतिम उपभोग व्यय में मजबूत वृद्धि, वर्ष की पहली छमाही के दौरान निर्यात प्रोत्साहन, सार्वजनिक पूंजीगत व्यय में वृद्धि से निवेश मांग में वृद्धि और मजबूत बैंक तथा कॉर्पोरेट बैलेंस शीट से ने औद्योगिक विकास के लिए मांग प्रोत्साहन प्रदान किया है। मांग प्रोत्साहन हेतु उद्योग उद्योग की आपूर्ति प्रतिक्रिया मजबूत रही है। जुलाई 2021 में क्रय प्रबंधक सूचकांक और औद्योगिक उत्पादन सूचकांक दोनों में प्रक्षेपित रूप से वृद्धि हो रही है। एमएसएमई और बड़े उद्योगों दोनों के ऋण में दो अंकों की वृद्धि देखने को मिली है। ये जनवरी 2022 से एमएसएमई में 30% की वृद्धि हुई है। वित्त वर्ष 2019 में 4.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर से लेकर वित्त वर्ष 2022 में ग्यारह दशमलव छह बिलियन अमेरिकी डॉलर तक भारत का इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात लगभग तीन गुना बढ़ा है। भारत विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन निर्माता बन गया है। निर्यात का मतलब होता है हम लोग कुछ बेच रहे हैं, आयात का मतलब होता है हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
फार्मा उद्योग में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्रवाह चार गुना बढ़ गया है। यह वित्त वर्ष 2019 के 180 मिलियन अमेरिकी डॉलर से वित्त वर्ष 2022 में 699 बिलियन मिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। और भारत को वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला में शामिल करने के लिए अगले पांच वर्षों में चार लाख करोड़ रुपए के अनुमानित कैपेक्स के साथ चौदह श्रेणियों में उत्पादन आधारित प्रोत्साहन योजना भी शुरू की गई है। कंपनी अधिनियम 2013 में संशोधन करके जनवरी 2023 तक उनतीस उनतालीस हजार से अधिक प्रावधानों को कम और पैंतीस सौ से अधिक प्रावधानों को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया गया है। वैश्विक मूल्य श्रृंखला में भारत के एकीकरण को और बढ़ावा देने के लिए मेक इन इंडिया 2.0 अब 27 क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, जिसमें 15 विनिर्माण क्षेत्र और 12 सेवा क्षेत्र शामिल हैं। वहीं अगर हम लोग सेवा क्षेत्र में भारत का आर्थिक प्रदर्शन देखें तो भारत सेवा क्षेत्र में वर्ष वित्त वर्ष 2022 में 8.4% की तुलना में वित्त वर्ष 2023 में 9.1% की दर से बढ़ने की उम्मीद है। जुलाई 2022 में क्रय प्रबंधन सूचकांक सेवाओं में सर्वाधिक विस्तार देखा गया है और विश्व वाणिज्यिक सेवा के निर्यात में 4% की हिस्सेदारी के साथ भारत वर्ष 2021 में शीर्ष 10 सेवा निर्यातक देशों में शामिल था। डिजिटल समर्थन, क्लाउड सेवाओं, बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण की उच्च मांग के कारण भारत का सेवा क्षेत्र कोविड 19 महामारी के दौरान तथा भू राजनीतिक अनिश्चितता के कारण लचीला रहा है। रियल एस्टेट क्षेत्र में निरंतर वृद्धि हुई है, जिसमें जिससे वर्ष 2021 और 22 के बीच 50% की वृद्धि के साथ महामारी पूर्व आवास बिक्री के स्तर में वृद्धि देखने को मिली है। पर्यटन क्षेत्र में होटल अधिभोग दर अप्रैल 2021 में 30 से 32 परसेंट के सुधार के साथ नवंबर 2022 में अड़सठ से 70 परसेंट हो गई है और वित्त जिससे वित्त वर्ष 2023 में विदेशी पर्यटकों के आगमन में वृद्धि के साथ पुनरुत्थान के के देखने को मिल रहे हैं। और आपको शायद मालूम होना चाहिए कि पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान भी देता है। डिजिटल प्लेटफॉर्म भारत की वित्तीय सेवाओं में बदलाव ला रहा है। भारत का ई कॉमर्स बाजार वर्ष 2025 तक सालाना 18 परसेंट के दर से बढ़ने का अनुमान है। बाह्य क्षेत्र क्षेत्रक में भारत का प्रदर्शन तो हाल के भू राजनीतिक घटनाक्रम के कारण भारत के बाह्य क्षेत्र वैश्विक रूप से अत्यधिक विपरीत परिस्थितियों का सामना कर रहा है और भारत ने अपने बाजारों में विविधता लाने का कार्य किया है। ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, सऊदी अरब को किए जाने वाले अपने निर्यात निर्यात में वृद्धि की है हम लोगों ने। और वित्त वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही में भारत की चालू खाता शेष में 36.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर जीडीपी का 4.4 परसेंट का घाटा दर्ज किया गया है, जबकि वित्तीय वर्ष 2022 की दूसरी तिमाही में 9.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर का घाटा रहा था। इसका प्रमुख कारण तिरासी दशमलव पांच बिलियन अमेरिकी डॉलर का उच्च व्यापारिक व्यापार घाटा और शुद्ध निवेश आय में वृद्धि था। अपने बाजार आकार बढ़ाने और बेहतर पहुंच सुनिश्चित करने के लिए वर्ष 2022 में भारत ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ सीईपीए और ऑस्ट्रेलियाई के साथ ईसीटीए पर हस्ताक्षर किए। वर्ष 2022 में भारत के भारत 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर का पेंशन प्राप्त करने के साथ विश्व में पेंशन का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बना है। सेवा निर्यात के बाद पेंशन बाहर वित्त पोषण का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बना है। और दिसंबर 2022 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 9.3 महीने के आयात को कवर करते हुए पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर था। यह वित्तीय वर्ष 2021-22 में आयात के तेरह महीनों की तुलना में कम है। इसके बावजूद आप देखेंगे कि भारत विश्व का छठा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार धारक वाला देश है। शीर्ष पेंशन प्राप्तकर्ता देश, तो आप देखेंगे भारत, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 2022 के दौरान बिलियन अमेरिकी डॉलर में 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर हम लोग टॉप पर हैं। मैक्सिको 60, चीन 50, फिलीपींस 38, मिस्र आप देखेंगे 32, पाकिस्तान उनतीस, फ्रांस उनतीस, बांग्लादेश 21, नाइजीरिया 21, वियतनाम 19। ये अनुमानित आंकड़े आप देखेंगे हम लोगों ने धन प्राप्त किया है। चलिए, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर में भारत का आर्थिक प्रदर्शन किस तरह से रहा है? तो भारत का डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर भारत की संभावित जीडीपी विकास दर में लगभग 60 से 100 आधार अंक जोड़ सकता है। और निकट भविष्य में open network for digital commerce, open credit in enablement network जैसे प्लेटफॉर्म छोटे व्यवसाय हेतु ई कॉमर्स बाजार तक पहुंच और क्रेडिट उपलब्धता के मार्ग खोलेंगे और अपेक्षित आर्थिक विकास को मजबूत प्रदान करेंगे। और प्रदर्शन की बात करें तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई आधारित लेन देन से वर्ष 2019 22 और 22 के बीच मूल्य 121% और मात्रा 115% दोनों ही दृष्टि से वृद्धि की है, जिसके चलते इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनाए जाने का मार्ग प्रशस्त हुआ है। टेलीफोन और रेडियो डिजिटल सशक्तिकरण के लिए ग्रामीण भारत में 44.3% उपभोक्ताओं के साथ भारत में कुल टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या 117.8 करोड़ सितंबर 2022 में हो गई है। और कुल टेलीफोन उपभोक्ताओं में से आप देखेंगे अंठानवे परसेंट से अधिक वायरलेस रूप से जुड़ चुके हैं। मार्च 2022 तक भारत में कुल टेली टेलीडेंसिटी प्रति सौ लोगों पर टेलीफोन कनेक्शन की संख्या चौरासी दशमलव चौरासी दशमलव आठ परसेंट थी। और आर्थिक सर्वेक्षण में कहा गया कि भारत में 5G सेवाओं का शुभारंभ दूरसंचार के क्षेत्र में ऐतिहासिक उपलब्धि है। 5G यानी कि मोबाइल जनरेशन की बात हो रही है, पहले आप लोग 2G चलाते थे, फिर 3G, 4G, 5G, 6G की बात हो रही है कई देशों में। Indian telegraph right of the of way संशोधन नियम 2022 टेलीग्राफ इंफ्रास्ट्रक्चर के विस्तार को तीव्र और आसान बना देगा, जिससे 5G विस्तार तीव्र गति से हो रहा सकेगा। प्रसार भारती भारत का स्वायत्त सार्वजनिक सेवा प्रसारक को चार सौ उन्यासी स्टेशनों से तेईस भाषाओं और एक सौ उन्यासी बोलियों में प्रसारित किया जाता है। और भारत के कुल क्षेत्रफल के आप देखेंगे कि बानवे परसेंट और प्रसारण कुल आबादी के निन्यानवे दशमलव एक परसेंट को कवर करता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। डिजिटल सार्वजनिक गुण गुड्स, तो ये भी ये डिजिटल सार्वजनिक गुड्स की बात करें, माई स्कीम, ट्रेड्स, ए जैम, ई नाम, उमंग जैसी योजनाओं ने भारत के भा, जैसी योजनाओं ने भारत के बाजार स्थान को बदल दिया है और नागरिकों को विभिन्न क्षेत्रों में सेवाओं तक पहुंच हेतु सक्षम भी बनाया है। और इसमें आप देखेंगे ओपन क्रेडिट एनेबलमेंट नेटवर्क का उद्देश्य एंड टू एंड डिजिटल ऋण अनुप्रयोगों की अनुमति देते हुए ऋण परिचालन का लोकतंत्रीकरण करना है। राष्ट्रीय कृत्रिम बुद्धिमत्ता पोर्टल ने 1520 लेख, दो सौ बासठ वीडियो, 120 सरकारी पहल विकसित किए हैं और भाषाई बाधाओं को दूर करने के लिए इसे एक उपकरण के रूप में देखा जा रहा है। ई रूपी, ई वे बिल आदि जैसे डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर उत्पादों ने उत्पादकों के लिए अनुपालन बोझ को कम करते हुए उपभोक्ता हेतु मुद्रा के वास्तविक मूल्य को सुनिश्चित किया है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि इतने आप लोग पॉइंट याद रखिएगा और बाकी का आप लोगों को अगर पढ़ना है तो आप लोग पढ़ सकते हैं। ये पीडीएफ दोनों आपकी इंग्लिश में भी और हिंदी में भी है, दोनों को आपका पीडीएफ को टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और अपने पास आप लोग रख लीजिएगा। अब बात आती है बजट की, तो अगली क्लास में हम लोग बजट के बारे में भी बात कर लेंगे, एक उसका भी ओवरव्यू ले लेंगे और आपका मुझे लगता है कि सभी सवालों के जवाब मिल भी जाएंगे। ठीक है।